इतिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा आप बजी बिसमिल्ला रुह्मान अभी मासावक ने मुझी नुसीबर की मुपरिमान का सबताई देगा इला है बिराद्रान इसलाम अजीदान इल्लग को फुल करके बाद तो अभी आपके सामने आए शरीयत और पुरान अधिस के रोश्ति में मुझी अपने ख्याला का इजार किया अब हम मुसल्मान उम्मद मुहमद आवने के नादे से हमारा ये फरीदा मनता है कि उस पर हम अमल पराओगे अब आप अल्ला के रसूल सल्ला लुग सल्म के फर्मान के मताबिक एक मतबह हो सल्ला सल्म में कहा कि ऐसा वक्त आएगा एक ऐसा वक्त आएगा कि लोग तुमारे बड़ों की कदर नहीं करें चोटों से मुहबत नहीं करेंगे और दूसरा जो है जहां तक आप हम देख रहे हैं कि मुसल्मानों को और इस्लाम को ख़त्म करने की मुनाजम साजिशे हो रही है और आग जो है हिंदुस्तान के अंदर बहुत सारे मसाल हैं मुलादिमत के हैं रोजगारी के हैं और दीगर तालीमे एदवार्थे हैं बहुत सारे हैं लेकिन उन तमाम छोड़ करके हमारी सेंट्रल हुकुमत जो है यन आर्पी और सी सी एके वपर तोजो देडिया और हमारे फुरे फ़क्ति की तोजो अटारी है और इस हुकुमत का भी हमें शुक्रिया अदा करना चाहिए कि ये मसाइब उठाने के बाद जो है हिंदुस्तान के अंदर जो इंकलाब आया जो हम और गयर जो करीब एक हिसे पर नहीं आते हैं वो आ गए और हमारे इंदर जो इंतिशारत हो एक हो गए और ये जो आता है बुदब कर्द के अभी मैंने पife कि ये जो कुछ मुशिवत है हमारे कर्दतों के वज़ेत है हमारे आमाल के वज़े बुदब को हमारे आमाल को बादे है हम अपने आपके मसल्मान कहते हैं और नाज करते हैं उम्मति मुहमदिया होने पन और होना भी चाहिए लेकिन आमाल के जबार से देखे हम छोड़ होते हैं हम चोरी करते हैं हम धोड़ा ठोका देते हैं हम रिश्वत लेते हैं नमाज के हमारी बाबंदी नहीं बहुत सारी चीज़ें जो अल्ला के रिश्वत नहीं बना के वो तमाम कर रहे हैं और जो करने का हम उपको छोड़ा है तो आइसे बाबंदी में जो है ये मुझे बाबंदी आना हमारे लिए जरूरी और लाज़ी उदूर नहीं परना कि जब हमारे मुसल्मान दिनिया की महपत उनके अंदर गर कर जाएगी और आफिरे के फिक्रों डर खौफ उनके अंदर नहीं होगा तो ये आएगा कि तुमारे उपर एक आइसा जाबे इंसान को हुकुमत मुसल्म कर दिया जाएगा तो उनको आथ तरीके से अधिर अज हम देख रहे हैं एक मरतबह जो नादीर शाह हिंदुस्तान में अम्रावर हुआ और नादीर शाह के बारे में जो कत्व गारे थी तारीक पढ़ने वाले जानते हैं कि वो जो है फून से जो चान्दी चोग रंगे लुए फून से लगपत हुए और जो हैं शाहिदों के अमबार लगे और उसको जो मिरना जाना जाना एक बुदू कासी थी अल्लावाजी शक्से थी उसके बाद जाके मुस्लमानों ने चुका थी हज़रत आप दूा की ये जो नादीर शाह का अधाब हम पर आ रहा है और तक्रीम दे रहा है तो उन्होंने कहा कि नादीर शाह की चाहिसियत वो कौन होता है उसके अंदर एक कोई कुद नहीं है ये जो है नादीर शाह की जो है शामत आमान तूरत नादीर शाह की उन्होंने फरमाया ये जो है ये तुम्हारे हामा का नादीशा की तुरत में आया आज जो मुझी बताई है हमारे कर्टुतों के वजिताई है आज भी अगर हम सही मानों में सच्चे और पक्के मुसल्मान बन जाएंगे शरीते मुतरह पर चलने वाले बन जाएंगे नमाद की पाबंदी करेंगे, पुरान की दिलावत करेंगे शिर्क से, दूद से, जिना से, जुवान से और विश्वत से जितने पुराईयां हैं से बचेंगे कि शाल्ला अलाजी हमारा बाहाँ भी का करने वाला कोई ने तो आज ये अध़त करना पड़ेगा कि ये मुझीबत कुदूर करने के लिए दुनिया वेतेबार से, जितने रेजिया निकाल रहे हैं जो जमूरी हुकुमत के अंदे जितनी कुशी करने वो पूरी के पूरी कीजिए उसमें कोई मानिय नहीं, कोई हुआँ में है लेकिन अपने दिलों को, अपने आमाल को किक करने के तौपिक अदा पर्मा है वाहु रतावाना निल्हम्द निल्हाइ उत्याँ मैं मुफ्ती नहीं हूँ, मामूली दौटी भाशा में मुली साह हूँ इसलिए माज़वत के साथ याज़ करो के मेरे नाम के साथ मुफ्ती जैसे अजीब अलताव ना लगाए गाए दोस्तों, ये बयान की मजलिस नहीं ये हम आपस में मश्वरा के लिए जमा हूए दो तीन में मैं अपनी मश्वरे वाली बात खतम कर दोंगा आप सब की मालूमाद के लिए के मुल्क के हालाद जो हैं उससे हम में से कोई भी इस वापना वापिफ नहीं पुरे मुल्क में इस वक्त सिर्फ मुसल्मान एहतिजाज की कियात कर रहा है बीजापूर में मुक्तलिफ जमातों मसलकों तन्जीमों की एक मुश्टे का तन्जीम है मुसलिम मुट्धा काउंसिल एम एम सी एहल सुन्त वल जमात तबलिवी जमात जमियत धुल्मात जमियत अलिह जमात इसलामी शीया सुनी सब की मुश्टरकत तन्जीम और प्लेट फार्म है एम एम सी और उसके सदर आलिवकार तन्वीर मिलत थज़त मौलाना सेद शार तन्वीर हाश्वी साहब किबला दामत बरकातों उसके सदर है एम सी की निग्राणी में तक्रीबन दो ढ़ाई साल से दारूर कजा भी चलाया जा रहा है और दारूर कजा चलाने के लिए जहाँ शरी इल्म की जरूवत पड़ती है मस्दे को हल करने के लिए तो उसी के साथ साथ असाय करीमी की भी जरूवत पड़ती है और माशालला एममसी उसी अंदाज पर मसले को हल करती चली आ रही है बहुस्न उफूबी बड़ी तादार में मसायल हल किये जा चुके हैं और बड़े प्यार मुहबत के साथ हल किये जा रहे हैं इसी के साथ साथ दीनी सियासी समाजी हालाग पर भी एममसी की गहनी नजर लेटी है मौजूद हालाग से सर्फिन नजर कर लेना मुम्किन ही नहीं था जम्य तुल्मा की तरफ से लेटर आया सबसे पहली मरतबह मुल्कि में हज़रत मौलाणा सेथ महमूद असर्थ बतनी साथ दामत बरकातों का दिल्ली से लेटर आया कि फला कारीश को पूरे मुल्क के अंदर एक ही दिन पूरे मुल्कि में जम्य तुल्मा की तरफ से तमाम जहां तक मुकिन हो सका किया गया वीजापूर्जिले के तमाम तालुके जात में हमने उसी तारीफ में एक ही तुल्कि में गुरंडम पेश किया शहर वीजापुर में हमने मश्विरा किया कि एक जबियत अल्मा की तरफ से करना मुनासिब मुझे समझ में नहीं आरा अहबाब में मश्विरा दिया MMC के अराकीन और सद्रे मौतरम से मश्विरा करके तैय हुआ MMC की निगरानी में होगा एकजाब और मैं समझता हूँ कि बीजापूर का तारीर साथ एहतिजाज हुआ वो MMC की निगरानी में मर्दों का भी हुआ हूँ इसके बादफ फवातिन का भी जो एहतिजाज किया या भो भी जबर्दस काम्याब है सिलसिला को सलसल चलता रहा चल रहा है शाहित बाग के तर्स पर बीजापूर में भी तक्रीमन एक महीने से खवाती अपने इहतिजाज का सिलसिला जारी किये हुई है अभी पिछले तारीख में गुल्वरगा के अदर साथ अजला पर मुश्तमिल एक बड़ा इहतिजाजी पुरा मुन्विद किया गया उससे तहरीख पाकर M.M.C. के जिम्मेदारों को भी ये ख्याल हुआ मिटिंग बलाई गई जिम्मेदारों की और उसके बाद शहर की तमाम तर्जीमों के जिम्मेदारों की बलाई गई सब ने मुन्तफ़का तोर पर M.M.C. को ये अपनी तरफ से राय दिया के गुलवर्गा के तर्फ पर मुहतरिफ अजलाग पर मुश्टमी एक बड़ा पुराम विजापूर में रखा जाना चाहिए चुनाशे उस मश्विरे के बाद M.M.C. के अराकीन सदर मुहतरम हरकत में आये और इसकी शुवारत हमने गुलवर्गा शरीफ से ही किया कल इस वक्त हम लोग गुलवर्गा शरीफ में थे अबाई दीने शहर उलमा दानिश वराने कोव मिल्लत जमा थे और उन्होंने भरपूर तयकुन दिया के इन्शाल्ला गुलवर्गा शरीफ में जितनी कामयाब तरीके से ये एक्तिजाजी रहनी और पुराम मुनकिर हो गई है इस से ज्यादा पड़े पैमाने पर पीजापूर में कामयाब करने की हम लोग कोशिश करेंगे उसके बाद फिर ये वक्त आज सुबा बागर कोट होते हुए आप तक पहुचाए बागर कोट जिले में भी माशाल्ला बहुत तवक्त से ज्यादा ताहुर की यकिन दिहानिया कराई गई है अब उसके बाद हम आपके पास वो दावतनामा लेकर हाजिर हैं जिसको मुफसल हमारे सदर महतरम हज़रत मौलाना सेयत तन्वीर हाजिवी साहब आपके सामें पेश करेंगे दोस्तों तू न मिट जाएगा एरान के मिट जाने से अखबाल ने कहा था इस शेव के हवाले से और पुरान की इस आयत जो मैंने आपके सामने पड़ी मकर हुआ लोग अपनी चाल चलते हैं और अपनी तद्वीर करता है और अल्ला तो बेहतरी तद्वीर करने वाले हैं मुसल्मान पर जब कभी हाला काते हैं तो इफ्ताही तखरीर में अध्वान अना सरीम साम नद्वी जीदा मजदूम ने आप से कहा कि ये मुसल्मानों को जिजोरने के लिए जगाने के लिए इस वक जो भी अलाग आ रहे हैं दोस्तो इस लिए कि फिर एक मरतबा मुसल्मान जागे और इस देश के बहुत ही जचे तुले मुनासिब सब के हुकूप को बराबरी के साथ दिलाने वाले आईन, कंस्टिटिउशन और सम्मिधान की हिफाज़त के लिए मुसल्मान फिर एक मरतबा इस देश की तारीख ये है के 1757 इस्वी से सिराग नवाब सिराग दौला से लेकर 1831 इस्वी और फिर 1857 इस्वी तक इस देश की आजादी के लिए सिर्फ मुसल्मान बज़रा आदे हैं आजादी की तहरीर आजादी की लड़ाई सिर्फ मुसल्मान नज़रा आते ही से आप सोच रहे होंगे के भारत में ऐसी बात कैसे कही जाए नहीं जड़ टंके की चोट पर आप कहते हैं तारीख इस बात की कवा है लगभग ढ़ाई सो साल तक सिर्फ आप ने और हमने आजादी का चराव जलाए रखा कोई साथ नहीं है ये क्यों हुआ वक्त के हुक्मरानों ने बिरादराने बतन को भूल गुलईयों में डाल कर रखा डखनी जबान में तुम ना कही को नो लरंदे मरंदे मुसल्माना तुमको नोगरी मिल लई है आसान में मिल लई है जागीरे मिल लई है सब सहुलती मिल लई है तुम क्यों परिशान आवाज देते रहया उनको समझ में ये बात नहीं आती और आखिर में जब उन्होंने ये समझा कि ये भेडिया सिर्फ मुसल्मानों को फाड़ खाने वाला नहीं है ये तो हर भारती और हरी हिंदुस्तानी को फाड़ खाने वाला है जब उनके समझ में बात आई है तब वो आजादी की तहरीक के स्टेट पर नजर आने लगे है फिर हिंदू-मुसलिम मुश्तर का तोर पर जब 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 चली यहां बसने वाली तमाम कौमजाद बुरादी ध्रम के लोगों ने शाड़ से शाड़ मिलाकर आजादी की लड़ाए जब लड़ा है तब कहीं जाकर इस देश को आजाद कराना मूंकिन हो सका है आज फिर वही हालात ह वक्त के हुपरा फिर एक मरतबा दिराजराने वतन को लाली पाप दे कर बहका रहे हैं सी ए ए ए आपके खिलाव नहीं है और ये बोल नहीं नहीं है वो सब चांबते हैं तश्रीक की जरूत नहीं है एक कवुणीटी को छोड़के उना की सब का नाम लिया गया है पनीच अलाकी के साथ भारतियों को देशवाशियों को बेबुब बनाने की कोशिश की गई है एसा आप क्यों गराते हैं अगर डी में आ गए तो आपको सिटिजन दे दी जाएगी उन अल्ला के बंदों को मानूं नहीं है कि सिटिजन शिप देने से पहले आप्लिकेशन लिया जाएगा कि हमको भी सिटिजन शिप दी जाए इस अप्लिकेशन का मतलब यह है यूर नाट ए इंडिया नाभार की नहीं है सिटिजन शिप तो मिलेगी भुकोफ नहीं मिलेगी ये उनको कौन समझाए लेकिन हम समझाएंगे इशाल्ला हम वो कौन है जो लाखों की तादान में फासी के फंदे को चोन करके आजादी की चलाग को जलाए रखता है यहां तक कि इस देश की दूसरी कौमों को जब समझ में आया तो मुसल्मानों के शाना मशाना हुए मुसल्मानों को साथ लिया मिल करके कोशिश किया हमें अमीद है ये तही जो आज उठी है उस जमाने के हालाज से कम खतरनाग नहीं है ये कोशिश है 14% को वोट टर बढ़ने का हक दिया जाए बागी को वोट देने से महरूम कर दिया जाए 2024 में इस साथिश को हर कोई नहीं समझता है मुसल्मानों को अल्ला नहीं माली फरासती है और मुसल्मान और खथूसर अलमा इसको समझ लेते हैं वकपर और कवर कस की त्याभ हो जाते हैं आज हम मुसल्मान आगे हैं और वो दूसरी कौमों को बहलावा देने में काम्याद हो रहे हैं बजाहिए कि तुमको के उनको आगे दो तुम्हारा मसला नहीं है लेकिन जो समझदार लोग हैं तानिश्मन लोग हैं जो आगे आने वाले हालात को समझते हैं अब भो भी समझने लगे हैं और अलहम्दुल्लाः मुसल्मानों का इस काम में साथ देने के लिए तयक्न भी देने लगे हैं और साथ भी आने लगे हैं इंशालाः हम उमीन आवी देने हैं उसे तो आज की इस मजलिस में हम MNC की तरफ से या इस अंदोलन की एक्शन कमीटी की तरफ से सम्मिधान बचाओ अंदोलन की एक्शन कमीटी की तरफ से साथ आठ अफराद पर निकले हुए वख आप तक पहुँचे हैं आप सब को दावत देने के लिए मुझे उमीद है कि इंशालाः बेरगाओ अपनी तारीखी रवायाद अपनी रख रखाओ की एक खुबसूरत तारीख की लौशनी में हमारे इस काम में तावन करने के लिए बीजापूर और गुलबर का के शाना मशाना खड़े हो तरके इस सब्विधान बचाओ अंदोलन को कामयाद बनाने में हमारा आप साथ देंगे इन्शालला इन्ही चंद अलफाज के साथ मैं अपनी कुफ़त को खत्म करता हूं वस्सलावालेकूम वर्हमतुल्ही वर्बरकातों करते हैं वस्वालेकूम फडिन साथ मैं अभूम करते हैं